हेलो बच्चों, स्वागत है आपके और अपने YouTube channel Kanhaiya classes पर। आज हम इस video में आपको बताएंगे कि asang janan kise kahate Hain और asang janan कितने प्रकार के होते हैं। तो सबसे पहले हम डालेंगे asang janan. इसमें लिखेंगे कभी-कभी पौधे के जीवन चक्र में युग्मक संलयन या अर्धसूत्री विभाजन नहीं होते तथा इनकी अनुपस्थिति में नए पौधे का निर्माण हो जाता। इस क्रिया को asang janan कहते हैं। इसकी खोज विंकलर नामक वैज्ञानिक ने की। asang janan मुख्य रूप से दो प्रकार के होते हैं। नंबर एक, कायिक जनन। इसमें लिखेंगे इस प्रकार के प्रजनन में बीज नहीं बनता। किसी कलिका से जो तने अथवा पत्ती के ऊपर उत्पन्न होती है, एक नया पौधा जन्म लेता है, जैसे गन्ना, आलू आदि। नंबर दो है अनिषेक बीजता। इसमें लिखेंगे लैंगिक जनन की अनुपस्थिति में बीज का निर्माण। इस प्रकार का प्रजनन बीज द्वारा होता है, परंतु बीज के बनने में संयुग्मन एवं अर्धसूत्री विभाजन नहीं होते। तो बच्चों, ये था asang janan kise kahate Hain, asang janan ke prakar. तो बच्चों, अगर हमारा video आपको अच्छा लगे तो इसे लाइक, शेयर तथा सब्सक्राइब करना ना भूलें।